हेलो फ्रेंड्स, आलू मटर की सब्ज़ी तो आपने बहुत बार बनाई होगी, लेकिन एक बार इस नए तरीके से बनाकर देखिए, इतना लजीज, टेस्टी और शानदार बनेगा कि आप इसे रोज बनाएँगे। तो फ्रेंड्स, चलिए झटपट बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हम लेंगे दो मीडियम साइज़ के आलू और उसे छील कर काट लेंगे। अब हम लेंगे एक प्याज और प्याज को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर मिक्सी के जार में डाल देंगे। इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और इसे हम दरदरा पीस लेंगे। अब हम लेंगे दो कटोरी मटर और आजकल तो मटर का सीजन भी है। एक कटोरी मटर को हम मिक्सी के जार में दरदरा पीस लेंगे और एक कटोरी मटर को हम साबुत रखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मटर को हमने दरदरा पीस लिया है। गैस के ऊपर रखेंगे हम कढ़ाई और उसमें डालेंगे दो चम्मच सरसों का तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाए हम इसमें आलू डालकर फ्राई कर लेंगे। आलू को फ्राई करते समय हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी और एक चौथाई छोटा चम्मच नमक। इससे आलू का कलर सुनहरा हो जाएगा और उसका टेस्ट भी बढ़ जाएगा। अब हम आलू को तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे और आलू का कलर जैसे ही सुनहरा हो जाएगा हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसी तेल में हम डाल देंगे एक बड़ी इलायची, जावित्री, दालचीनी का टुकड़ा और आधा छोटा चम्मच जीरा। जीरा जैसे ही चटकने लगे हम इसमें डाल देंगे दरदरा पीसा हुआ लहसुन और प्याज का पेस्ट और प्याज को तीन से चार मिनट तक सुनहरा होने तक भून लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे दो कटे हुए टमाटर। टमाटर को हम चार हिस्सों में काट कर डालेंगे, इससे आलू मटर की सब्जी देखने में अच्छी लगती है। टमाटर को हल्का सा भूनने के बाद इसमें हम डाल देंगे खड़ा मटर और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे दरदरा पीसा हुआ मटर। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, आधा छोटा चम्मच हल्दी, आधा छोटा चम्मच सब्जी मसाला और आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। सबसे लास्ट में इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। ये तीखा नहीं होता है लेकिन इससे सब्जी का कलर बढ़िया आता है। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए आलू। दोबारा से सब्जियों को मिक्स करेंगे और इसमें डालेंगे एक कप पानी। पानी डालने के बाद पाँच से छः मिनट तक सब्जियों को अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पर ढककर पका लेंगे और सबसे लास्ट में इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं लजीज, टेस्टी और शानदार आलू मटर की सब्जी बनकर तैयार है। आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ या फिर पराठे के साथ खाएं। इतना टेस्टी लगेगा कि आप आलू मटर की सब्जी बार-बार बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं एक नए हेल्दी और टेस्टी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।